हेलो दोस्तों तो चलिए एक बार फिर से आपका स्वागत है अपने यूट्यू चनल राकियस कुमार लर्निंग कलासेस में आज हम आपके लिए तिरकोनमिती का नेक्स्ट वीडियो लेकर आए हैं जिसमें हम फिर से कुछ महत्पुर्ण बातों को देखेंगे अगर आप अभी तक हमारे पहले वीडियो को नहीं देखें तिरकोनमिती का तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा वहाँ से आप देख सकते हैं तो चलिए देखते हैं आज का क्या है पॉइंट तिरकोनमीतिय निस्पतियां तो देखते हैं तिरकोनमीतिय निस्पतियां क्या होती है तो देखें समकोन तिरभोज में किनी दो भुजाओं और उनके बीच के कोनों में संबंध दर्शाने वाले अनुपात को तिरकोनमीतिय निस्पतियां काते हैं क्या काते हैं दोस्तों तो देखिए वो जो भुजाएं होते हैं तिरभोज की जो भुजाएं होते हैं उनके कौन और भुजा के बीच जो संबंध दर साता है न इसी को क्या बोलते हैं तिरकोन मीतिय निस्पतियां तो तिरकोन मीति के कितने निस्पति होतی है दोस्तो तो ये होती है टोटल च्छ कितने होते हैं तिरकॉनमिति की निस्पतिया तो ये होती है आपका share कौन कौन होता मोथा है साइण क्या होता है पहला साइण–S-I A-N-E साइण, पूरा नाम क्या होता साइण और हम ऐसे ठीटा लगा दियें आप हो तो लगाई है नहीं तो नहीं लगाई है कोई बात नहीं है तो साइन ठीटा बराबर क्या होता लंबटा कर्ण होता क्या होता है लंबटा कर्ण हम आपको फिर से बता देते हैं कि अगर ये एक समकोन तरभूज है और ये कोना अगर ठीटा है मान लेते हैं यह ठिटा है और यह समकोंत्रभुज ABC है तो यह आपका क्या हो जाएगा लंब हो जाएगा और यह आपका आधार हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा कर्न तो साइन ठिटा जो है यह साइन ठिटा यह आपको क्या देता है तो देता है लंब बटा कर्ण का अनुपाती यह जो है लंब भुजा जो लंब है और कर्ण जो भुजा है इसके अनुपात को बताता कौन साइंटिट है और लंब को हम सोट कॉर्ट में क्या लिखते हैं पी लिखते हैं बinhosट में क्या लिखते हैंNa raar को क्या लिखते हैं अधार को क्या लिखते हैं sert ह लिखते हैं तो हम यहाँ पर लंब को P लिख दिए आप लंब बता कर्ण को क्या लिख सकते है P बता है क्योंकि कर्ण को स्वर्ट में क्या लिखते है है अच और इसका next क्या है दुसरा जो है निस्पत्तिया sorry, cosecant theta जिसको क्या परते है कर्ण बट्टा लंब, को सेकेंट ठीटा is equal to क्या होता, कर्ण बट्टा लंब, साइन का ठीक उल्टा होता, को सेकेंट, तो ये कर्ण बट्टा लंब हो जाएगा, देखिए, ये जो है, पलट जाएगा, क्या हो जाएगा पलट जाएगा लंब बटा करन है तो ये हो जाएगा क्या करन बटा लंब आपका क्या हो जाएगा करन बटा लंब और ये भी देखे जब ये पलटा तो ये भी पलट जाएगा क्योंकि इसी को तो ह काते है और लंब को क्या काते है पी तो यह sin theta is equal to ho गया lumb butta karn और coset theta क्या हो गया karn butta lumb और तिसरा क्या है cos theta cos किसका अधार जो है यह वली भुजा और यह भुजा karn इसके अनुपाद को को बताता है तो बताता को साइन ठीटा कौन को साइन ठीटा और अधार को हम लिखते हैं B और कर्ण को लिखते हैं H तो इसलिए हम इसको स्वाट में क्या लिख सकते हैं B by H चलिए अगला क्या है अगला है सेकेंट छिटा क्या है सेकेंट तो सेकेंट छिटा क्या होता है कर्ण बटा अधार होता है ठीक को साइन का उल्टा होता है सेकेंट तो यह हो जाएगा क्या कर्ण बटा अधार देखें को साइन का ठीक उल्टा क्या हो जाएगा सेकेंट तो यह क्या है टेंजेंट ठीटा टेंजेंट क्या बताता है लंबटा अधार का अनुपात बताता है क्या बताता है टेंजेंट लंबटा अधार का अनुपात तो आपका लंब ये हो गया ये वला भुजा और अधार ये हो गया तो ये दोनों भुजा का जो अनुपात बताएगा वो कौन होगा टेंजेंट और इसका ठीक उल्टा क्या होता है को टेंजेंट छठा जो है और लास्ट को टेंजेंट ठीटा और को टेंजेंट ठीटा जो है आपका क्या बताता अधार बता लंब अधार बटा क्या बता था? Lumb देखे ये अधार और ये Lumb का अनुपात जो होगा वो क्या हो जाएगा? Cotangent जिसको हम sort में क्या लिखते हैं? B by P B अधार को और Lumb को क्या लिखते है? P तो ये जो है अधार बटा Lumb ये जो अनुपात देगा वो क्या हो जाएगा? Cotangent और इसको sort में हम क्या लिखते हैं? Sine को सिर्फ sign लिख देते हैं Cosecand को क्या लिखते हैं? Cosec और sign को क्या लिख देते हैं sort में? तो इसको लिखते हैं Cose पूरा नहीं लिखते है sort रूप इसका यूज़ करते हैं और sick का लिखते हैं? S, E, C, sick बस इतना ही लिखते हैं और tangent का T, A, N बस इतना ही लिखते हैं 10 और ये co-tangent का sort रूप क्या हो जाता है? cot, C, O, T ये हो जाता है इसका sort रूप हम math बनाते समय, इसका सवाल बनाते समय सिर्फ sort रूप का ही यूज़ करेंगे तो यहाँ पर sin ठीटा सिर्फ देंगे cos ठीटा, cos ठीटा और sick ठीटा, ten ठीटा और क्या लिखेंगे? cot ठीटा ये सिर्फ sort रूप का यूज़ होगा तो चलिए अगला देखते है अगला बात क्या है? हम आपको बता दिये थे कि sin ठीटा का उल्टा क्या होता? cos ठीटा तो sin ठीटा बराबर तो नहीं है cos ठीटा, तो उल्टा है तो उल्टा को कैसे लिखते है? one by cos ठीटा, sin ठीटा बता में भी एक है, तो यह इसको जब पलटिएगा cos ठीटा को जब पलटिएगा तो यह sin ठीटा भी क्या हो जागा? पलट जाएगा, तो अगर माल लेते हम इसको उपर ले गए, तो यह cos ठीटा हो जाएगा और sin ठीटा को पलटेगे तो सेग ठीटा, क्या होता है? सेग ठीटा cos ठीटा का उल्टा क्या होता? सेग ठीटा तो cos ठीटा का उल्टा जो सेग ठीटा होता है तो इसको कैसे लिखते है? 1y सेग ठीटा cos ठीटा is equal to 1y सेग ठीटा अब बताए, यह cos ठीटा का उल्टा अगर 6 theta है तो 6 theta का उल्टा क्या हो जाएगा तो हो जाएगा cos theta क्या हो जाएगा 6 theta is equal to 1 by cos theta तो आपका 6 theta बराबर क्या हो जाएगा 1 by cos theta और अगला क्या है पाचवा नमर अगला है पाचवा नमर 10 theta और 10 theta किसका उल्टा है तो यह है cos theta का या बोल दिजिए 10 ठीटा का उल्टा क्या होता है कौट ठीटा तो 10 ठीटा का उल्टा जब कौट ठीटा होता है तो हम फिर से वही बात बताते हैं कि जब उल्टा होता है तो 1 के बटा में उसको रखते हैं तो 10 ठीटा is equal to क्या हो जाएगा कौट ठीटा तो 10 ठीटा is equal to क्या हो जाएगा 1 by 4 ठीटा क्या हो जाएगा 1 by 4 ठीटा और 4 ठीटा is equal to क्या हो जाएगा जब 10 का उल्टा कोट है तो कोट का उल्टा क्या हो जाएगा 10 और उल्टा जब भी होगा तो ये का हो जाएगा 1 के बटा में चला जाएगा क्योंकि हम आपको बता दिये हैं जब इसको पलटते हैं इसको पलटते हैं तो इसके बटा में नहीं कुछ तो क्या रहता है बचा हुआ एक रहता है हमेशा एक रहता है किसी के बटा में तो इसको जो हम पलटेंगे इसको जो हम पलटेंगे तो ये उपर जाएगा और ये भी उम्मीद है कि यहां तक समझ में आ गया होगा तो चलिए हम इसके और कुछ फर्मूलों के बारे में देखते हैं तो चलिए देखते हैं यहां तक समझ में अगर आपको आ गया है तो चलिए आगे देखते हैं कुछ फर्मूला के बारे में तो अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर लें क्योंकि आपके लिए हम और भी ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो लाते रहेंगे और अगर आपको बेहतरीन तरीका से त्यारी करना है क्लास टैन्थ को तो आप पका ही इस चैनल को सस्क्राइब कर लें क्योंकि आपको इस चैनल पर क्लास नाइन्थ और टैन्थ के सभी सिलेवस पढ़ाएं जाएंगे और वो भी बेहतरीन तरीके से तो चलिए हम कुछ और भी फर्मूले देख लेते हैं पहला फर्मूला ये है कि साइन अस्कॉाइट ठीटा जो होता है साइन अस्कॉाइट ठीटा और पलस जो होता है कॉस अस्कॉाइट ठीटा इज इक्वल टू होता है वन क्या होता है वन अब हम कैसे मानें कि साइन अस्कॉाइट ठीटा पलस cos square theta is equal to 1 होता है तो चलिए इसके लिए भी देखते हैं तो ये क्या होता sin theta क्या होता ये होता है लंब बट्टा कर्ण क्या होता है लंब बट्टा कर्ण और यहाँ पर square है तो हमको square देना परेगा सब पे और plus है तो plus देदेंगे और आगे देखें क्या है cos theta क्या होता है तो cos theta होता अधार बट्टा कर्ण क्या होता अधार बट्टा कर्ण और यहाँ पर square है तो हम भी square देंगे तो बराबर में हमको क्या लाना है LHS बराबर क्या करना होता RHS तो हम इसको बना के एक लाने की कोशिस करेंगे तो चलिए देखते हैं यहाँ पर देखिए जब यहाँ पर जो है हर समान होता है तो लगुत्तम जो है से वही रहा जाता है LCM जो होता है वो ही रहा जाता है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कर्ण का square और देखिए अगर कर्ण का square को कितना मरतब्बे परहेंगे मतलब कितनी बार परहेंगे तो कर्ण का square आ जाएगा तो एक बार जब परहेंगे तो इसको जब एक से गुना करेंगे तो यह क्या रहा ज स्काइर और हम आपको ये बता चुके हैं पाइथा गोरस परमे में कि लंब का स्काइर पलस अधार का स्काइर इस एक्वेल टू क्या होता है करन का स्काइर हम ये आपको पहले विडियो में ही बता चुके है अगर आप नहीं देखे हैं तो आप description में दिये गए link को चेक करें तो देखें लंब का square पलस अधार का square बराबर क्या होता कर्ण का square और नीचे भी क्या है कर्ण का square और ये कट के कितना आ जाएगा एक आ जाएगा तो देखें ये RHS सिध हो गया कि नहीं तो ये आपका LHS बराबर RHS सिध हो गय मतलब sin square theta plus cos square theta is equal to 1 होता है कैसे होता है ये भी हम जान लिए तो चलिए इससे जो है कुछ फर्मूले और भी निकलते हैं तो उसको भी हम देख लेते हैं तो देखें यहाँ पर क्या है sin square theta plus cos square theta is equal to क्या है 1 है तो आगर हमको सिर्फ चाहिए sin square theta क्या चाहिए सिर्फ sin square theta तो हम को क्या करنا परेगा यह को युदी धागर यह को industries में तो चल यह तो चलिक के ठीटा, sin square theta is equal to का जाएगा, 1 minus cos square theta, और अगर हमको सिर्फ sin theta चाहिए, क्या चाहिए, sin theta, तो ये क्या हो जाएगा, अगर इधर से square हम अटाते हैं, तो इधर क्या हो जाएगा, तो आपका root चहर जाएगा, क्या चहर जाएगा दोस्तों, root चहर जाएगा, तो देखें, यहाँ स कितने फर्मूले आ रहे हैं, तो sin theta is equal to क्या जाएगा, root under 1 minus cos square theta, और अगर आपको sin square theta चाहिए, तो क्या जाएगा, 1 minus cos square theta, और अगर हमको और भी यहाँ से फर्मूला निकालना है, तो देखें, अगर हम क्या करते हैं, अगर हमको सिर्फ चाहिए, cos square theta, क्या चाहिए, सिर्फ cos square theta, तो इधर RHS में तो 1 है, तो इसको 1 ही रखेंगे, लेकिन ये LHS में जो sin square theta है, क्या है, sin square theta, इसको हमको अगर RHS में देना है, तो ये इधर plus में है, यहाँ पर कुछ नहीं है, इसका मतलब plus है, क्या है, दोस्तों, plus है, तो ये plus, जो sin square theta है, इसको अगर हम RHS में बेजें चिन बदल जाता है, तो यहाँ पर क्या जागा, sin square theta, तो देखे, cos square theta is equal to, क्या निकल गया है, यहाँ से, 1 minus sin square theta, और अगर सिर्फ हमको चाहिए, क्या, cos theta, यहाँ से सिर्फ हमको चाहिए, cos theta, तो हम क्या करतेंगे, इधर से square हटाएंगे, तो इधर क्या चार जाएगा, तो sin square theta, तो इसी तरह से और भी हैं, कुछ फर्मूले, जिसको हम आपको next वीडियो में बताएंगे, तो चलिए, पूरा वीडियो देखने के लिए, धन्यवाद,